विश्व प्रसद्य शक्ति पीट श्री ज्वाला मुख्य मंदिर में आशार मास शुल्क पक्ष में परंपरा अनुसार गुप्त नवरात्र के दोरान माजवाला का प्रकटोचसव मनाया जा रहा है श्रद्धालू बड़ी श्रद्धा से माजवाला को भोग प्रसाद भेट कर रहे हैं माजवाला के प्रकटोचसव के पावन दिवस पर मंदिर को सौक क्विंटल फूलों से सजाया गया है रंग बिरंगी लाइटे भी लगाई गई हैं ताकि माजवाला का दर्बार की भविता और जादा दिव्य रूप में दिखाई दे इसके अलावा माजवाला के प्रकटोचसव पर मंदिर में मैया को विभिन्य प्रकार के चपन भोग लगाए जाएंगे मंदिर अधिकारी विचित्र सिंग ठाकुर ने बताया कि शरधालूओं की सुविधा के लिए विशेश प्रबंध किये गए हैं मंदिर को माजवाला के प्रकट उत्सव के उपलक्ष में फूलो और रंग बिरंगी लाइटों से सजाया गया है मा को भिन्न भिन्न प्रकार के फोग लगाई जा रहे हैं परंपरा अनुसार माजवाला सब को सद बुद्धि प्रदान कर विश्व का कल्याण हो यही मा से प्राता है जैसा कि सभी जनते आज माता जी का प्रोट सब जन्म दिवस है और इस मोके पर यहां पर माता जी के मंदर को फूनों से सजाए गया है और इस मोके पर माता जी को भेंटकार के परंपरा तोर पर जो भी भोग लगाए जाएंगे और इसके तरिक यहां पर यग्या पाठ जो पहले से चला हुआ है जो कि आठ तरीक तक जिसका संपन होगा और भक्तों के लिए यहां सारी सुद्धाएं दी गई हैं और जो भी सा अशिरवाद सदया बना रहे उस दिशा में यह सारा कारिक्रम माता के मुंदा में किया जाय रहे हैं सभी को जैमाता की शक्ति पीट सीदी जौला मुखी में आज गुपत नवरात्र अशाड मास के लगे हुए हैं और आज जो है माजौला जी का जनुदिवस के रूम में इस दिन को मनाया जाता है और बाहरी राज्यों से श्रधालू यहां पर मा के दर्शनों के लिए पहु सार पुजारियें द्वारा नौ दिनों तक अनुस्थान किया जा रहा है जिसमें विश्व कल्यान और विश्व शांती के लिए माजौला से प्रातना की जा रही है और माजौला जी के मंदिर में जो सधालू बाहरी राज्यों से दर्शन करने के लिए आ रहे हैं उनको भी माजौला का अशिरवाद प्राप्त हो रहा है इन दिनों में किये गेप भावन यग्य जाप और पाठ का अन्य दिनों किये पेक्सा के इकुणा अधिक फल प्राप्त होता है सभी को जैमाता की माजौला की कृपा और अशिरवाद सब पर बना रहें जैमाता की हिमाचिल प्लस नियूज के लिए जवाला मुखी से ब्यूर रिपोर्ट